आज के वीडियो especially उन्हीं के लिए है जिनको IRCTC क्या user ID और password जो person भूल गये हैं उसको याद नहीं है कि मेरा IRCTC क्या user ID और password क्या है तो वो ये वीडियो देख के बहुत ही easy तरीका से वो अपने user ID और password को recovery कर सकते हैं वापस ला सकते हैं सोगाज मैं इंजिनियर राजा और मैं आपसे सेज करता हूँ कि अभी तक आपने मेरे YouTube चैनल को सब्सक्राइब नहीं किये हैं तो इसे rate बटन को तबाके YouTube चैनल को सब्सक्राइब कर लिजे और इस तरीका का नया नया वीडियो स्पाई आप रुजाना तो आज के वीडियो म जो आपको आना ही चाहिए तो आपको कैसे अपने user ID और password को वापस लाना है कैसे अपने IRCTC पे login होना है यह सब जानने के लिए यह वीडियो को आपको लास तक देखना होगा तभी आप समझेंगे किस तरीका से अगर आपका अपना IRCTC का user ID और password भूल गया है तो किस तरीक अगर आप IRCTC का user ID और password भूल गया है तो इसको recovery करने के लिए mobile phone और laptop दोनों में semi method है तो आप अगर mobile phone यूज कर रहे हैं तो mobile phone laptop यूज कर रहे हैं तो laptop उसमें browser ओपन करेंगे और उसमें आप टाइपिंग करेंगे irctc.co.in तो आपके सामझे कुछ इस तरीका से IRCTC का official website ओपन होके आ अपना IRCTC का user ID और password रिकॉबरी करने के लिए आप पहले वाले login वाले पर क्लिक करेंगे यहां पर क्लिक करते ही आपके सामने कुछ इस तरीका से यह पोपन होके आ जाता है आप सबसे पहले आप अपना user ID को recovery करेंगे तो user ID करने के लिए आपको user ID पर क्लिक करना है जैसे इस पर क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने कुछ इस तरीका से यह पेज वपन होके आ जाता है यहां अब लिखा रहा है फोर्गेट user ID तो अब यहां पर आप अपना email ID डालेंगे email ID वह डालेंगे जो आप IRCTC पर account बनाने time में दिये थे अगर आपको यह जो email ID याद नहीं है तो फिर आप recovery अपना user ID नहीं कर सकते हैं तो आपको यह वही email ID यहाँ पर डालना है जो आप IRCTC पे अपना account बनाने time में दिये थे तो आपको यहाँ पो email ID यहाँ पर डाल देना है इसके बढ़ यहाँ पर email ID डालने के बड़ यहाँ को calendar में से आपको जो date of birth है जो date of birth द बॉला है इसको यहां पर चुछ कर लेघ कैपिल में देखिए नहीं आता है तो केप्चा को इस तरह इखर से रेक्स और जो ही केप्चा आएगा वो काफ्चा आपको यहाँ पर डाल दिना चलिए मैं केप्चा डाल देता हूँ यहाँ करेंगे अब यहां देखिये बोला जा रहा है कि योर यूजर आईडी है चेट तो यूर रिजस्टर एमेल आईडी और आपका इमेल आईडी के सुरू का भी कुछ आपका नमबर यहां पर दिया हुआ है जो आपका नमबर फैसके कि आपका आजाएगा तु इस तरीका से अपना चेक कर लेना है कि आपको कौन सा प्राइड़ एक चलिए मैं देखा देता हूं कि मेरे इमेल आइडी पर यहां पर देख रहे हैं कि यूजर आइडी है मेरे इमेल आइडी पर यूजर आइडी आ गया होगा मैं आपको देखा देता हूं आप यहां देख पा रहे होंगे कि हम मेरा जो यहां पर आज यहां इसको उपन करके देखा दे तो आपको यहां पर वही यूजर आड़ी डालना है तो आपको यहां पर वही यूजर आड़ी डालना है जो आभी आपने रिकावरी किया है या अगर आपका पहले से कोई यूजर आड़ी याद है तो वह डालना है अगर आप पासपर रिकावरी करना चाहते है तो जैसे मैं रूप्स पर भी भूल गया इसको रिक बडी किया तो यूजर आईटी मिल गया तो मैं अभी जिसी में अभी रिकवरी किया हूं तो वह यहां पर डाल देना आगर आपको पहले से या थे तुफर डालना है इसका डेट अब बात डालना है जो आप आया कपचा आपको इसमें डालना है स्में नहीं सभेंकर करने जोभी अब हालने के आपकोいき इए इनलेगे आपको आपके लिए और मोबाईल नमबर को वीट भी आइड टूम。 एयुमेल नमबर का इस फीर आपको एक ओट उटीपी बिया होगा वह वीट को को यहां पर डालना चलिए मैं अपना OTP आपको देखा देता हूं जो मेरे email ID पर आया हुआ है तो यहां पर आप देख पा रहे होंगे कि यहां पर one time passport OTP IRCTC के तरब से यहां पर आया हुआ है और यह मेरा six degrees का जो है OTP तो यह OTP आपको वहां पर डाल देना है तो यहां पर मैंने OTP डाल दिया है अब यहां पर आपको एक न्यू पासवर्ड आपको जिनरेट कर लेना है तो ध्यान रहे कि आपको पासवर्ड जो है मतलब आपको श्रड़ आ स्मा लेटर और नमबर होना चाहिए जैसे मेरा नम राजा शुरू का का आपको बहुत अं स्मांद लेटर आ इसमाशस्ड ले एक। पासवोड इसके बाद दोबारा सो यहां डालेंगे दोबारा से यहां confirm कर देना है पासवोड डालने के बाद यहां आपडेट पासवोड पर क्लिक कर देना चलिए मैं क्लिक कर देता हूं तो यहां पे देखिये यहां बुला जा रहा है कि कंग्रोचुलेशन यई पासवोड है अप्टेट सुकस्पॉली क्लिक फोर लोग है मतलब आपका जो पासवोड है सक्कस्पॉली अपडेट कर दिया गिया है अब आप लोगिन हो सकती है यहां लोगिन वाले पे किलिक यहां पर देता हूं यहां पर देता हूं यहां पर देख सकते हैं कि यहां पर वेलकम और मेरा नाम यहां पर आ चुका है और मेरा एकाउंट भी यहां पर आ चुका है तो इस तरीके से आप बहुत ही अससे अपना user id और password को create कर सकते हैं वापस ला सकते हैं और आंपने IRCTC में एकाउंट में आप login हो सकते हिं तो कोभी करते हुआ है तो इस तरीका से इस तरीका से लिश्ट आ जाता है अगर आप बूख करना चाहते हैं तो इस तरीका से एक्चे के लिटीप क्लिक करेंगे यहां पर देख रहेंगे यहां पर कुछ आप्शन यहां पर आपका अपना यूजर आईडी और पास्वर्ट को रिगावरी करके बहुत ही असानी से आप IRCTC पे आपना जिकट है बुक कर सकते हैं तो आप समझे गए होंगे कि अगर आप IRCTC का यूजर आईडी और पास्वर्ट भूल जाते हैं तो उसको आप कैसे रिकावरी करेंगे कैसे वापस लाएंगे आपको काफी पसंद आया होगा अगर भीडियो पसंद आया है तो वीडियो को लाइक करेंगे अपने फ्रेंट के साथ सेहर करेंगे आपके दिल में क्योंको enc progression हो तो नीचे is a comment box मजा के comment करने करेंगे